अगर आप भी पेट दर्ट, गैस, एसिडिटी, अफारे से परेशान हैं तो आज का वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। सिर्फ एक चमच ये चूरन खालो, फिर देखो क्या कमाल होता है। कितनी भी गैस, एसिडिटी, बधजमी की प्रॉब्लम हो, सारी आपकी दूर हो जाएगी। साथ ही ये चूरन अब बच्चों को भी दे सकते हैं। कोई नुकसान नहीं है, घर का बना हुआ चूरन है। हाई फ्रेंट्स मैं गीता वर्मा, गीता किनो रेसिपीज हिंदी में एक बार फ्रेंट से आपका बहुत बहुत सौर्गत करती हूं। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। दुसरों के साथ शेयर करिएगा, कॉमेंट करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जबूर चाहिएगा। तो आईए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है जो सबसे छोटा वाला चटनी वाला जार होता है वो आपको लेना है। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन आप जानते हैं जब भी हमें गैस होती है अजवाइन का सेवन करते हैं। करते हैं क्योंकि इससे जितनी बे गैस बनी होती है वो सारी निकल जाती है डाजेशन के लिए बहुत अच्छी है और कितनी भी पेट में दिक्कत हो वो सारी आपकी दूर हो जाती है तो यहाँ पर मेरे पास यह बारीक वाली है अगर आपके परस मोटी वाली है तो वो भी यूज कर सकते है तो एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पे लिया है अजवाइन जिसे कैरम सीट्स भी बोला चाता है इंगलिश में अब जो अगली चीज में यहाँ पे लेने वाली हूँ है वो है जीरा और जीरे को आप जानते हैं अच्छा है कितनी भी दिकत हो आपको पेट दर्द हो रहा है गैस है एसिडिटी है सब इससे आपकी दूर हो जाती है तो एक टेबल स्पून अब मैं यहाँ पे ले रही है सौफ साबुद सौफ है सौफ आप जानते हैं जब भी हम किसी रेस्टरेंट में जाते हैं बाहर ज अच्छे से साथ ही जो मुझ से स्मेल आती है खाना खाने के बाद वह भी नहीं आती है तो यहाँ पे एक टेबल स्पून में अभी तक सारी चीज़ें ली है नेक्स्ट इंग्रीडियन्ट बहुत जादा कमाल का है बहुत लोग जानते भी होंगे इसके बारे में बहुत लो बहुत अच्छी है अगर आपको खाना हजम नहीं होता है तो यह आपका खाना हजम कर देगी खाने के बाद खटी डखारे आती है एसिटिटी की प्रॉब्लम रहती है सब आपकी दूर हो जाएगी तो यहां पर मैंने साथ से आठ पीस इसके डाल दिये है और अब जो नेक् बहुत ही अच्छा होता है साथी बीपी वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि इससे बीपी नहीं पड़ता है और यहां पर जो अगले चीज में ले रही हूं काला नमक काला नमक जानते है डाजेशन के लिए खाया जाता है खाने को हजम करता है तो यहां पर मै चीज लिए फ्लेवर देती है इसलिए डालने का साथ द homepage तो यहां पर हींग यूस करनी है चोटे बच्चो को आपने देखा होगा हींग तो यह जो होने वाले है। वूटे बचों के लिए भी वीडियो के लास्ट में बताओंगी कि कैसे किसको लेनी है इसलिए वीडियो में पूरा बने रहेका, चेप मत करींग.. तो यहां पर मैंने क्या क्या है, तो सारी चीजों को अच्छे से पीस लिया है पटे बच्चों के लिए होने वाले वीडियो के लास में बताऊंगी कि कैसे किसको लेनी है इसलिए वीडियो में पूरा बने रहिएगा स्किप मत करिएगा तो यहां पर मैंने क्या क्या है सारी चीजों को अच्छे से पीस लिया है एक बारिक पाउडर बना लिया है यह तैयार हो गया है इसको कैसे लेना है कैसे ये असर करेगा ये सब मैं आपको portion का मारा है कि चूरलिंस के साथ है ये ऐसा क्माल का लैंड करती चूरण मैं के簡zem को बहुत ज़ादा दिक्त देता है rat पर यह जो चूरन है इससे ना तो आपका पेट खराब होगा बलकि पेट सही हो जाएगा आपका जो इंटेस्टाइन है बलकि और जादा मजबूत हो जाएगा क्योंकि सिर्फ नैश्रल चीजों का इस्तमाल किया है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है अब आपको इसे ले दिकत है तो एक भर के चमच ले सकते हैं बट वैसे एक छोटा चमच इस तरह से चल जाएगा इससे आपको कैसे लेना है आपको इसे गुनगुने पानी के साथ लेना है बड़े लोगों के लिए बता रही हूं कैसे लेना है एक चमच ये ले लिजे गुनगुने पानी को ल चोटे बच्चो को इसे कैसे देना हे तो यहां पर द Süक हैरे दियाए जो नहीं खाब इसाथ मैं शुम्वार से। बाइंगी जो बच्च वह सकती Onब्स चूरान को मैं इसके अंदर मिलाने वाली हैं बहुत ध्यान से देखिएगा गलत तरीके से देंगे तो इसका जो प्रफाव है वो गलत भी हो सकता अगर जादा दे दिया तो बच्चे का पेट भी खराब हो सकता है तो जैसे मैं बता रही बिल्कुल वैसे देना है मैंने इस से चमच से आधा चमच इसके अंदर डाला है प हर के फान से ज्रहां का वगचा है तो आधा अधा चमच करके आप कुछ कि एक बार को दे ना है एक साथ मत दिजेगा सारा फॉन करकर के आपको तीन से चार बार इसे दे सकते हैं और अधन साल से पान साल के बच्चे के लिए आपको इसे बस चटाना है इससे जादर नहीं करना एक साल से चोटे बच्चे को मत दीजिएगा डॉक्टर को दिखाईएगा क्योंकि मैं बहुत ज़्याद चोटे बच्चे होते हैं इसलिए उनके लिए रिकमेंड नहीं करती है और इस तरह की चीज़ों का मुग का टेस्ट भी खराब कर देती है त सुबह खाली पेटी से एक चमच डेली ले सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होती है आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा चैनल पे पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब